नमस्कार दोस्तों, HAPPY STUDY ZONE में आपका स्वागत है। और आज हम लोग देखने वाले हैं झारखंड के उद्योग, झारखंड के इंडस्ट्रीज़। तो काफ़ी ज़बरदस्त सेशन रहने वाला है गाइस। नमस्कार, जोहार, गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के साथ। तो चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है, बिल्कुल हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। तो देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने आंसर करेगा कि टिस्को यानी कि Tata iron and steel company की स्थापना किसके द्वारा की गई थी। तो चलिए इस प्रश्न का उत्तर कर दीजिएगा। देखिए उससे पहले हम बात करते हैं कि झारखंड में जो लौह और इस्पात उद्योग है यानी कि आयरन और स्टील कंपनी है, वो दो कंपनियां हैं। वो कौन कौन सी दो कंपनी हैं? तो सबसे पहले आप याद रखिएगा, एक तो टिस्को है जिसके बारे में हम बात करेंगे अभी तुरंत, टिस्को, राइट। और दूसरा आपको बोकारो स्टील प्लांट देखने को मिलेगा, steel plant, Bokaro steel plant. ये दो आपको क्या देखने को मिलते हैं, ये लौह और इस्पात उद्योग हैं जो झारखंड के हैं, ये आपको पता होना चाहिए, क्लियर। तो चलिए सबसे पहले हम टिस्को के बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। अगर आप टाटा आयरन स्टील कंपनी की बात करते हैं तो आपको क्या-क्या याद रखना चाहिए। इसकी स्थापना याद रखनी चाहिए कि 1907 में इसकी स्थापना होती है। सबसे पहली बात किसके द्वारा, तो याद रखिएगा ये दोराबजी टाटा के द्वारा, दोराबजी टाटा के द्वारा। कहाँ पर, तो साकची में। ये साकची कहाँ पर है, जमशेदपुर में, राइट। अगला क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि बताइए कि यहाँ पर, अ, लोहे का उत्पादन कब शुरू हुआ था, तो 1911 में यहाँ पर लोहे का उत्पादन शुरू हुआ था। अगला क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि यहाँ पर आयरन, अ, का उत्पादन तो 1911 हो गया। इसके अलावा पूछेगा कि इस्पात का उत्पादन कब हुआ था, इस्पात का उदा-, उत्पादन यानी कि स्टील के उत्पादन कब शुरू हुआ था, तो आप कहेंगे कि 1914 में स्टील का उत्पादन शुरू हो गया था। जो क्वेश्चन बन रहा है वो मैं यहाँ पर बताने की कोशिश कर रहा हूँ, इतने सारे क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे। अगला क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है। वास्तविक, अगर शब्द वास्तविक लग जाएगा, वास्तविक संस्थापक, तब आपका आंसर बदल जाएगा और जमशेद जी नौ शेरवानी टाटा हो जाएगा, जमशेद जी नौ शेरवानी टाटा हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि भारत का पहला और सबसे बड़ा लौह इस्पात संयंत्र कौन सा है, तो ये टाटा स्टील है, भारत का पहला और सबसे बड़ा लौह इस्पात संयंत्र। अगला क्वेश्चन किस जिले में है, किस जिले में है? अगला क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है कि किस जिले में है, तब आपका आंसर होगा कि पूर्वी सिंहभूम जिले में है, पूर्वी सिंहभूम जिले में है। अगला क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बताइए कि किस नदी के संगम पर है, तो स्वर्ण रेखा नदी, स्वर्ण रेखा नदी जो नगड़ी राज्य से निकलती है, आपको पता है, स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी में भी गिरती है। तो स्वर्ण रेखा और खरकई नदी, इसी के सहायक नदी है खरकई नदी, इसी के संगम पर है।
ठीक है। और अगला क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है कि इसका नाम बदलकर टाटा स्टील कब कर दिया गया था? टाटा स्टील कब कर दिया गया था? तब आपका आंसर क्या होगा? 2005 में। चलिए एक बार रिपीट करते हैं कि मैंने क्या आपको बताया है। अच्छा, एक और याद रख लीजिएगा कि 1948 में क्या हुआ कि टाटा समूह ने इसका नाम जो है, मतलब क्या बोल सकते हैं कि 1948 में टाटा समूह ने जमशेदपुर में टाटा इंजीनियरिंग और लोकोमोटिव की स्थापना की थी। कब? 1948 में। चलिए एक बार रिवाइज करते हैं, ठीक है। देखिए, टाटा आयरन स्टील कंपनी से रिलेटेड याद रखिए कि एक लौह इस्पात उद्योग है, पहली बात ये। दूसरी बात ये याद रखना है कि इसकी स्थापना कब होती है? 1907 में इसकी स्थापना होती है। लोहे का उत्पादन कब शुरू होता है? 1911 में। स्टील का यानी कि इस्पात का उत्पादन कब शुरू होता है? तो आप कहेंगे 2014 में, मतलब 1914 में। उसके बाद 2005 में इसका नाम क्या हो जाता है? तो नाम हो जाता है टाटा स्टील। अगला क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किस जिले में है? तो पश्चिमी सिंहभूम जिले में है, पश्चिमी सिंहभूम जिले में है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद पूछेगा कि इसकी स्थापना किसने की है? तो दोराबजी टाटा ने की है। वास्तविक संस्थापक पूछेगा तो नौशेरवानी टाटा, यानी कि जमशेद जी नौशेरवानी टाटा, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा पूछा जा सकता है कि किस नदी के संगम पर है? तो स्वर्ण रेखा और खरकई नदी के संगम पर, ठीक है। इन तमाम चीज़ों को याद रखेंगे, एक भी क्वेश्चन आपका यहाँ से नहीं छूट पाएगा, ठीक है। तो चलिए इस प्रश्न का उत्तर आप करिए। बिल्कुल, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा दोराबजी टाटा। लेकिन यहीं पर अगर पूछा होता कि वास्तविक संस्थापक कौन है, तब इसका आंसर बदल जाता और आंसर हो जाता क्या? जमशेद जी नौशेरवानी टाटा, जमशेद जी नौशेरवानी टाटा, जब वास्तविक लगा होता। लेकिन यहाँ पर वास्तविक जैसा कोई भी शब्द नहीं है, तो आंसर क्या करेंगे? ऑप्शन नंबर सी करेंगे और ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर होगा, राइट। चलिए अगले प्रश्न की तरफ मूव करते हैं। बताइएगा कि टिस्को की स्थापना किस वर्ष की गई थी? टिस्को की स्थापना किस वर्ष की गई थी? थोड़ा फास्ट आंसर करने की कोशिश करेगा, हम उम्मीद करते हैं कि सभी को आंसर करेंगे। क्या बात है, 1907, 1907 बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। 1907 इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, जितने भी 1907 आंसर कर रहे हैं। और 1911 आप जानते हैं कि यहाँ पर लोहे का उत्पादन शुरू हुआ था। वहीं पर आप ये भी जानते हैं कि 1914 में यहाँ पर स्टील का उत्पादन शुरू हुआ था, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और बताना है कि टिस्को किस वर्ष उत्पादन प्रारंभ हुआ था। टिस्को में उत्पादन कब प्रारंभ हुआ था? तो उत्पादन कब प्रारंभ हुआ था तो आप कह सकते हैं कि लोहे का उत्पादन, ये अल्टीमेटली पूछ रहा है, लोहे का उत्पादन कब शुरू हुआ था? तब आप आंसर क्या करेंगे? तब आंसर करेंगे 1911 में। लेकिन स्टील की बात करता, स्टील की बात करता तो हम क्या करते? स्टील, है ना, स्टील की बात करता तो 1914 हो जाएगा। स्थापना तो आप जानते हैं इसकी स्थापना कब होती है, 1907 में इसकी स्थापना होती है। अच्छा एक चीज़ और समझिए क्या कि 1904 क्या है, 1904 में जमशेद जी नौशेरवानी की मृत्यु हो गई थी। किनकी? जमशेद जी नौशेरवानी टाटा, इसलिए इनको क्या बोला जा बोला गया? टाटा स्टील। टाटा स्टील का वास्तविक संस्थापक बोला गया था, ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। क्लियर? ओके, तो इस प्रश्न का उत्तर क्या है गाइस? इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन नंबर सी। जितने भी सी आंसर करने की कोशिश कर रहे हैं बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। बताइए ज़रा अगला प्रश्न आपसे पूछा हुआ है कि टिस्को से इस्पात का उत्पादन कब शुरू हुआ। अभी हमने देखा कि यहाँ पर आयरन, आयरन का क्या होता है, एफ ई, एफ ई है ना, संकेत हम बात कर रहे हैं, 26 एटॉमिक नंबर होता है, तो आयरन हो गया। और स्टील का क्या हो जाएगा, ये स्टील हो जाएगा, इस्पात हो जाएगा। और स्टील का कब हुआ तो आप कहेंगे कि 1914 ईस्वी में, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या होगा, डी इस प्रश्न का उत्तर होगा। 1907 में इसकी स्थापना होती है, स्थापना होती है। नौ शेरवानी टाटा को वास्तविक संस्थापक बनाया जाता है क्योंकि 1904 में इनकी मृत्यु हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। संस्थापक पूछेगा तो दोराबजी टाटा, लेकिन वास्तविक संस्थापक पूछेगा तो जमशेद जी नौ शेरवानी टाटा, ये आपको ध्यान रखना है, राइट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने यही आ गया कि वास्तविक संस्थापक कौन है टाटा के। देखिए टाटा स्टील नाम कब बदल दिया गया, ये भी आपको याद रखना है। टाटा स्टील, देखिए टिस्को, पहले तो इसका नाम टिस्को था, टिस्को था, और टाटा स्टील कब कर दिया गया, टाटा स्टील तो याद रखिएगा 2005 में कर दिया गया, 2005 में। केवल अगर आपसे संस्थापक पूछा होता तब आंसर करते दोराबजी टाटा, दोराबजी टाटा, लेकिन यहाँ पर वास्तविक संस्थापक पूछा हुआ है, वास्तविक शब्द लगा हुआ है, तब इसका आंसर चेंज हो जाएगा और इसका आंसर क्या हो जाएगा, जमशेद जी नौ शेरवानी टाटा, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या आंसर करेंगे, ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का उत्तर होगा, जितने भी आप ए आंसर करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है जी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। बताइएगा कि भारत का प्रथम इस्पात संयंत्र निम्नलिखित में से कौन सा है? पहला इस्पात संयंत्र बता दीजिए। देखिए बोकारो स्टील प्लांट की हम बात कर रहे होंगे जिसकी स्थापना होती है ट्वेंटी नाइन जनवरी 1964 को, ठीक है, 1964 को, डेट भी याद रखिएगा 19 जनवरी, ठीक है, 29 जनवरी माफ़ कीजिएगा, 29 जनवरी 1964 में बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना होती है, जो कि दूसरा आप कह सकते हैं कि इस्पात उद्योग है, iron and steel company industries है। और पहला हम जानते हैं कि पहला जो है ये भारत का भी प्रथम है टाटा स्टील, जैसे कि आप कह रहे हैं कि 1907 में इसकी स्थापना होती है। ये आपको ध्यान रखना है किसके द्वारा, दोराबजी टाटा के द्वारा। लेकिन वास्तविक संस्थापक कौन है, तो वास्तविक संस्थापक कौन है आपको पता है, जमशेद जी नौशेरवानी टाटा, अगर वास्तविक शब्द पूछ ले तो, ठीक है। धनबाद में क्या है, धनबाद में आप देखेंगे सिंदरी है, जहाँ पर उर्वरक कारखाना है जिसकी स्थापना 1951 में हुई थी। इन तमाम चीज़ों को याद रखेंगे। हम झरिया से अभी बात कर रहे होंगे कि झरिया से जो टिस्को है, टिस्को यानी कि टाटा स्टील को क्या मिलता है, तो कोकिंग कोयला मिलता है। आगे हम बात करेंगे हालांकि। चलिए इस प्रश्न का उत्तर कर दीजिएगा क्वेश्चन नंबर सेवन का कि भारत का सबसे बड़ा इस्पात संयंत्र निम्नलिखित में से कौन सा, भारत का सबसे बड़ा इस्पात संयंत्र बता दीजिएगा, इसका आंसर आप कर सकते हैं। राउरकेला कहाँ पर है, ये आप आंसर कर दीजिएगा। राउरकेला कहाँ पर है, ओडिशा में। किसके सहयोग से बना है, आंसर करें सभी कोई, फटाफट से आंसर कर दीजिएगा। बोकारो स्टील प्लांट रूस की सहायता से 1964 में इसकी स्थापना होती है। टाटा स्टील इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने भी सी आंसर करने की कोशिश कर रहे हैं, option number C is correct one, right.
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन का उत्तर करिए कि टाटा स्टील झारखंड राज्य के किस जिले में अवस्थित है। अब देखिए अवस्थिति से रिलेटेड दो तीन चीज़ें आपको याद रखना चाहिए। अवस्थिति से रिलेटेड सबसे पहली बात तो अगर आपसे जिला पूछेगा तो आप पूर्वी सिंहभूम बोलेंगे, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम नहीं, राइट, पूर्वी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, पहली बात तो ये, राइट। अगर पूछेगा किस स्थान पर इसकी स्थापना की गई थी तो साकची, अभी भी यह स्थान आपको देखने को मिलेगा साकची, ठीक है। मेरा सेंटर पड़ा था तो मैं गया था एक बार, साकची जमशेदपुर, ठीक है, साकची जमशेदपुर, और ये पूर्वी सिंहभूम में है, ये आपको ध्यान रखना है। और अवस्थिति के बारे में पूछेगा तो जिला तो हमने बता ही दिया। पूछेगा कि किस नदी के संगम पर है तो स्वर्ण रेखा नदी, और कौन सा नदी बताइए तो खरकई नदी, इसी की सहायक नदी है। अगला क्वेश्चन कि स्वर्ण रेखा नदी कहाँ से निकलती है, आप कहेंगे नगड़ी रांची से निकलती है, नगड़ी रांची से निकलती है। तो बताइए नगड़ी, अ, रांची से एक और नदी कौन सी निकलती है। चलिए इस प्रश्न का उत्तर आप करिएगा, मैंने कई बार आपको बताया और आपको भी पता होना चाहिए। वेरी गुड, पूर्वी सिंहभूम, तो पूर्वी सिंहभूम इसका आंसर करेगा, ना कि पश्चिमी सिंहभूम। ये गलत हो जाता है कभी कभी, इसमें कन्फ्यूज़न हो जाता है, तो पूर्वी सिंहभूम, ठीक है। ये वाला जो आप पार्ट देखते हैं इधर वाला, ये वाला पार्ट, ठीक है, पूर्वी सिंहभूम वाला, तो ये आप समझ गए। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। जितने भी ए आंसर करने की कोशिश कर रहे हैं, option number A is correct one. Next question आपके सामने है, आंसर कर दीजिएगा कि टाटा स्टील निम्न में से किस नदी के तट पर अवस्थित है, ये आप आंसर कर दीजिएगा। चलिए उससे पहले बताइए दामोदर नदी कहाँ से निकलती है, लातेहार टोरी से निकलती है, चूल्हा पानी स्थान से निकलती है। अपवाह क्षेत्र कितना है, बारह हज़ार आठ सौ किलोमीटर स्क्वायर है, राइट। लेंथ कितना है तो टोटल लेंथ है पाँच सौ बानवे किलोमीटर है, या तीन सौ अड़सठ मील में अगर पूछ लिया जाए। और झारखंड में इसकी लंबाई दो सौ नब्बे आपको देखने को मिलेगा। झारखंड की सबसे लंबी प्रदूषित नदी है, इसी पर डीवीसी बना हुआ है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ अड़तालीस में सात जुलाई को होता है। इन तमाम चीज़ों को आप ध्यान रखेंगे। वैसे इस प्रश्न का उत्तर आ रहा है सभी की तरफ से स्वर्ण रेखा नदी, और स्वर्ण रेखा नदी के किनारे कौन सा डैम है, आप ये आंसर कर दीजिएगा। स्वर्ण रेखा नदी के किनारे कौन सा डैम है, इस प्रश्न का उत्तर आपको करना है, जो कि स्वर्ण रेखा नदी। और हमने एक और नदी पूछा था तो याद रखिएगा दक्षिणी कोयल नदी, दक्षिणी कोयल नदी दोनों कहाँ से निकलती है, दोनों नगड़ी रांची से निकलती है। लेकिन उत्तरी कोयल नदी रांची के मध्य पठार से निकलती है, पिस्का के आसपास से, ठीक है, पिस्का के आसपास से अगर उत्तरी कोयल की बात करेगा। लेकिन दक्षिणी कोयल और स्वर्ण रेखा की बात करेगा तो नगड़ी रांची से, ठीक है। इन तमाम चीज़ों को याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का उत्तर होगा, लगभग सभी की तरफ से आंसर आ रहा है। अगर संगम पूछा होता तो इसमें हम खरकई नदी बोल देते, खरकई नदी को आप ऐड कर सकते थे, खरकई नदी इसी के सहायक नदी है, ठीक है जी। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करें। ओके, अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि टाटा स्टील को कोकिंग कोयला की प्राप्ति किस स्थान से होती है। अब देखिए बड़े ही ध्यान से इसको सुनिएगा क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो मैं बताने जा रहा हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बड़े ही ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। थोड़ा कमेंट पे थोड़ा कम ध्यान दीजिए और ध्यान से सुनेगा, चीज़ें आपको याद हो जाएंगी। देखिए क्या है, सबसे पहले कोकिंग कोयला आपसे पूछता है कि कोकिंग कोयला कहाँ से मिलता है, तो याद रखिएगा रानीगंज और झरिया से। रिपीट करिए खुद भी आप, ठीक है। रानीगंज से और झरिया से क्या मिलता है, तो कोकिंग कोयला मिलता है, पहली बात तो ये है।
दूसरी बात आपको याद रखना है कि मैंगनीज, मैंगनीज यानी कि एमएन और क्रोमाइट कहाँ से मिलता है, मैंगनीज और क्रोमाइट कहाँ से मिलता है अगर आपसे पूछ ले तो चाईबासा के खान से। और यही वो चाईबासा है, चाईबासा का मैदान जहाँ पे आप जानते हैं कि सबसे कम बारिश होती है। तो याद रखिएगा कि चाईबासा के खान, चाईबासा के खान जो नीचे वाला साइड है वहाँ पर आपको मैंगनीज और क्रोमाइट देखने को मिलेगा, ठीक है। तीसरा चीज़ याद रखिएगा चूना पत्थर, चूना पत्थर और डोलोमाइट बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं बता रहा हूँ आपको। चूना और डोलोमाइट याद रखिएगा सुंदरनगर ओडिशा, सुंदरनगर ओडिशा, ये इंपॉर्टेंट है, राइट। उसके बाद लास्ट वन एक याद रखिए आप कि कच्चा लोहा कहाँ से मिलेगा। कच्चा लोहा दो जगह याद रखिए कच्चा लोहा के लिए, एक मयूरभंज याद रखिए और एक नोआमुंडी का खान जो कि सिंहभूम में है, ये आप याद रखिए। एक बार मैं रिपीट कर रहा हूँ, अगर कोकिंग कोयला पूछे रानीगंज और झरिया से, मैंगनीज और क्रोमाइट पूछे तो चाईबासा के खान से, राइट। और अगर आपसे पूछे कि चूना और डोलोमाइट कहाँ से, चूना और डोलोमाइट से, देखिए ना चूना लगाएंगे सफ़ेद होता है और सफ़ेद आप लगाएंगे तो कैसे दिखेंगे, सुंदर, सुंदर नगर, तो ऐसे कर सकते हैं, सु-, सुंदर नगर ओडिशा हो जाएगा। और कच्चा लोहा कहाँ से मिलेगा तो मयूरभंज से और नोआमुंडी के खान जो कि लोहे की सबसे बड़ी खान है झारखंड में, सिंहभूम जिले में है, राइट। ओके, चलिए बता दीजिएगा दस का आंसर आप करिए, आप तो आंसर कर ही सकते हैं। कोकिंग कोयला मैंने पूछा हुआ है, कोकिंग कोयला आंसर करिए। झरिया से, एक तो झरिया से मिलता है और कहाँ से मिलता है तो आप कहेंगे कि रानीगंज से भी मिलता है, रानीगंज से मिलता है, ठीक है। मयूरभंज से क्या मिलता है तो कच्चा लोहा मिलता है, कच्चा लोहा, कच्चा लोहा, लोहा, ठीक है। और कहाँ से मिलता है इसके अलावा कच्चा लोहा कहाँ से मिलता है, नोआमुंडी का खान कहाँ पर है, सिंहभूम में है। इन तमाम चीज़ों को याद रखेंगे। अभी हम बात कर रहे हैं कि बोकारो में क्या है, बोकारो इस्पात संयंत्र है जिसकी स्थापना 29 जनवरी 1964 को होता है, राइट। ओके, माराफारी नामक स्थान पर वो अवस्थित है, रूस की सहायता से बना था। चौथा सबसे बड़ा इस्पात संयंत्र है बोकारो वाला, और पहला टाटा टिस्को हो जाएगा। टाटा स्टील को मैंगनीज और क्रोमाइट की प्राप्ति कहाँ से होती है, अब तक रट गई होंगी। सबसे पहले हमने क्या बताया था, कोकिंग कोयला, कोकिंग कोयला कहाँ से, तो आप कहेंगे कि झरिया से और रानीगंज से। उसके बाद मैंगनीज और क्रोमाइट हमने बताया था कि चाईबासा के खान से। मैंगनीज और क्रोमाइट कहाँ से, तो चाईबासा के खान से। उसके बाद हमने बताया था कि चूना पत्थर, चूना से अब क्या, चूना सफ़ेद सफ़ेद है, तो सफ़ेद सफ़ेद है, जब आप क्रीम लगाते हैं तो कैसा दिखने लगते हैं, सुंदर, तो सुंदरनगर ओडिशा में, ठीक है। चूना और डोलोमाइट हो गया। कच्चा लोहा दो जगह से याद रखना था, मैंने बताया था, एक तो यही मयूरभंज, मयूरभंज, मयूरभंज आपको याद रखना था, और दूसरा क्या था, नोआमुंडी का खान, ठीक है। इसके अलावा सुंदरनगर हमने क्या बताया था, सुंदरनगर बताइए, सुंदरनगर से चूना हमने बताया, ठीक है, चूना और डोलोमाइट, ये आपको ध्यान रखना है। तो ऑप्शन नंबर बीस प्रश्न का उत्तर होगा, जितने भी, भी कर रहे हैं सही है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन का उत्तर करिए आप लोग सभी लोग।
ये लीजिए कि टाटा स्टील को चूना पत्थर की प्राप्ति किस स्थान से होती है? चूना पत्थर और आप कह सकते हैं डोलोमाइट, डोलोमाइट, डोलोमाइट की प्राप्ति कहाँ से होती है? चूना, चूना कैसा होता है? सफ़ेद, सफ़ेद, ठीक है। और जब आप चूना सफ़ेद यानी कि कुछ क्रीम लगाते हैं तो आप कैसा दिखना चाहते हैं? तो आप कहेंगे कि हम तो दिखना चाहते हैं सुंदर, ठीक है भैया, सुंदर अगर दिखना चाहते हैं इसका मतलब ये सुंदर नगर उड़ीसा हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का उत्तर होगा, जितने भी आंसर कर रहे हैं। मयूरभंज हमने बताया, मयूरभंज और मयूरभंज कहाँ पर है पता है ना? उड़ीसा में। इसके अलावा नोवा मुंडी का खान, नोवा मुंडी का खान, नोवा मुंडी का खान कहाँ? सिंहभूम में है। यहाँ से क्या प्राप्त होता है? तो यहाँ से कच्चा लोहा, कच्चा लोहा, कच्चा लोहा। और आपको पता है ना कि जो नोवा मुंडी का खान है वो लो अयस्क का सबसे बड़ा भंडार है पूरे एशिया में, ये आपको पता है। क्लियर? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। बताइएगा ज़रा कि टाटा स्टील को डोलोमाइट, अभी बताया था ना कि डोलोमाइट और चूना कहाँ से मिलता है, बताइए। डोलोमाइट और चूना कहाँ से मिलता है? एक साथ याद रखिए तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे। डोलोमाइट और चूना, तो चूना जब आपके पास मिला तो कैसा दिखना चाहेंगे? आप कहेंगे सुंदर, तो सुंदर नगर उड़ीसा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने भी आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, सी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। क्लियर? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, आंसर कर दीजिएगा कि टाटा स्टील को कच्चा लोहा की प्राप्ति निम्नलिखित में से किस स्थान से होती है। एक बार हमारे साथ आप रिवीजन करिए, आप रिवीजन करिए आराम से, हड़बड़ाहट नहीं होनी चाहिए। एक एक शेयर करिए, लाइक करिए और फटाफट से ध्यान से देखिए। देखिए सबसे पहले कोकिंग कोयला की बात करते हैं तो कोकिंग कोयला कहाँ से मिलता है? तो आप कहेंगे कि रानीगंज से और झरिया से मिलता है। नोट करिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। रानीगंज से और झरिया से क्या मिलता है? कोकिंग कोयल मिलता है। उसके बाद अगला आपसे पूछेगा कि मैंगनीज और मैंगनीज और क्रोमाइट, मैंगनीज और क्रोमाइट कहाँ से मिलता है? चाईबासा के खान से मिलता है, चाईबासा के खान से मिलता है। उसके बाद चूना, चूना हमने बहुत आसानी से बता दिया है, चूना और डोलोमाइट एक साथ याद रखिए। चूना क्या है? सफ़ेद क्रीम जैसा, सफ़ेद मतलब गोरा बनना चाहेंगे, सुंदर बनना चाहेंगे तो सुंदर, सुंदर नगर कहाँ पर? उड़ीसा में, उड़ीसा में, राइट। उसके बाद कच्चा लोहा हमने दो जगह बताया था, कहाँ कहाँ बताइए? तो एक मयूरभंज, मयूरभंज कहाँ पर है? ओडिशा में। दूसरा हमने कहाँ बताया था? नोआमुंडी का खान कहाँ पर है? सिंहभूम में, ये आपको याद रखना था, राइट। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बता दीजिए। तो इसका मयूरभंज ओडिशा हो जाएगा और नोआमुंडी का खान सिंहभूम झारखंड हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर क्या आंसर कर सकते हैं? ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का उत्तर होगा। जितने भी आप सी आंसर करने की कोशिश कर रहे हैं, option number C is correct one, option number C. Clear? Okay, next question की तरफ मूव करते हैं, बता दीजिएगा वेरी इंपॉर्टेंट। टाटा समूह द्वारा किस वर्ष अपने उद्योगों का विस्तार करते हुए जमशेदपुर में टाटा इंजीनियरिंग एंड लोकोमोटिव की स्थापना की गई थी? वेरी इंपॉर्टेंट, बता दीजिएगा। सबसे पहले तो टाटा समूह का जो नाम है, यानी कि टिस्को का जो नाम है, टिस्को का जो नाम है वो टाटा स्टील कब कर दिया गया था? अगर आपसे पूछे टाटा स्टील कब कर दिया गया था तो याद रखिएगा ये कब कर दिया गया था, बताइए। ये कर दिया गया था 2005 में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, 2005 में टिस्को से टाटा स्टील कब कर दिया गया था? 2005 में कर दिया गया था। और इस प्रश्न का उत्तर सभी की तरफ से आ रहा है ऑप्शन नंबर सी, और ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का सही उत्तर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। बताइएगा कि आ, किस वर्ष टिस्को का नाम बदलकर टाटा स्टील कर दिया गया था। अभी 1948 से रिलेटेड हमने क्या देखा, 1948 से रिलेटेड हमने ये देखा, क्या देखा बताइए, आंसर करिए। <clears throat> 1948 से रिलेटेड हमने ये देखा कि टाटा समूह ने अपने उद्योग का विस्तार किया और जमशेदपुर में टाटा इंजीनियरिंग एंड लोकोमोटिव की स्थापना की 1948 में। और पहले नाम था TISCO. TISCO stands for what? Tata iron and steel company, ये टिस्को का फुल फॉर्म होता है। ये क्या हुआ ना कि इसका नाम जो है वो 2005 में चेंज हो गया, टिस्को से क्या हो गया, टाटा स्टील हो गया, टाटा स्टील हो गया। तो ऑप्शन नंबर क्या करेंगे, ऑप्शन नंबर बी करेंगे, जितने भी बी कर रहे हैं सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड राज्य का दूसरा, अभी लीजिए पहला तो हमने अच्छे तरीके से देख लिया, एक बार रिवीजन करना चाहेंगे क्या, चलिए रिवीजन करते हैं। टाटा स्टील का एक बार रिवीजन करते हैं। स्थापना कब होती है, तो 1907 ईस्वी में इसकी स्थापना होती है। लोहे का उत्पादन 1911 ईस्वी में होती है, ठीक है। स्टील का उत्पादन 1914 ईस्वी में। संस्थापक दोराबजी टाटा, दोराबजी टाटा। वास्तविक संस्थापक जमशेद जी नौशेरवानी। स्वर्णरेखा और खरका नदी के संगम पर, ठीक है, ये आपको याद रखना था। उसके बाद ये किस जिले में है, पूर्वी सिंहभूम जिले में है, और अभी तो हमने बताया ही, ठीक है। चलिए इस प्रश्न का उत्तर कर दीजिए, सभी को आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी, और ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा बोकारो स्टील प्लांट। जितने भी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल सही है। और इसकी स्थापना कब होती है, तो नोट कर लीजिएगा कि उनतीस जनवरी, उनतीस जनवरी नाइनटीन सिक्सटी फोर को इसकी स्थापना होती है। किसके सहायता से, तो रूस के सहायता से, है ना, रशिया की सहायता से। ये आपको याद रखना किस स्थान पर है ये, तो माराफारी नामक स्थान पर। हालांकि बोकारो का पुराना नाम माराफारी था, अगर आपको ध्यान हो तो पता होगा। ये भारत का चौथा सबसे बड़ा इस्पात संयंत्र है। पहला हमने बता दिया टिस्को है, पहला टिस्को है, ये आपको पता है। और क्या याद रख सकते हैं, ये जो संयंत्र है दामोदर नदी घाटी के तेनू घाट और गरगा डैम के समीप है। पूछ लिया जाता है एक बार, एक क्वेश्चन पूछा हुआ है एक एग्जाम में कि किस डैम के किनारे है, तो गरगा डैम, याद रखिएगा, गरगा डैम, गरगा डैम बहुत इंपॉर्टेंट है, गरगा डैम के किनारे है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए इस प्रश्न का उत्तर आपने कर दिया है बोकारो स्टील, बोकारो स्टील। तो जितने भी आंसर कर रहे हैं बी, बी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा, ठीक है, ओके। स्थापना कब होती है, तो अभी हमने बताया कि इसकी स्थापना कब हो जाती है, बताइए। इसकी स्थापना हो जाती है 29 जनवरी को, ठीक है, 29 जनवरी 1964। आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन। तो बी जितने भी कर रहे हैं सही है, B option is correct one, Marafari Bokaro, ठीक। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि बोकारो स्टील संयंत्र से किस वर्ष उत्पादन का प्रारंभ, उत्पादन का कार्य प्रारंभ किया गया था। ऑप्शन के अनुसार करना है। देखिए अगर पूछा होता ना कि प्रथम लोहे की भट्टी कब स्थापित की गई है, दो चीज़ अलग अलग समझने की कोशिश करिए। अगर आपसे पूछा लोहे की प्रथम भट्टी, लोहे की नहीं बल्कि आग की है ना, आग के, आग की प्रथम भट्टी आपसे पूछेगा प्रथम भट्टी कब स्थापित की गई थी, तब इसका आंसर हो जाएगा 1972 में। और ये 2 अक्टूबर का समय था, गांधी जयंती का, और किनका किनका बर्थडे है ये भी बता दीजिएगा 2 अक्टूबर को। तो 2 अक्टूबर को क्या हुआ था कि आग की प्रथम भट्टी स्थापित की गई थी और 1972 में, ठीक है, प्रथम भट्टी। लेकिन इसमें जो उत्पादन शुरू हुआ था ऑफिशियली वो 64 में। तो ऑप्शन नंबर सी आप इसका आंसर करेंगे, ऑप्शन नंबर सी। अगर यहाँ पर 64 मतलब 74 नहीं रहता ऑप्शन में, तब हम क्या मानते, 64 मान लेते, क्योंकि यहाँ पर प्रथम क्या आग की भट्टी स्थापित की गई थी। लेकिन यहाँ पर ऑप्शन अगर 74 है तो यही मानेंगे, क्योंकि आ, हमने बताया ना कि 64 में क्या हुआ था कि नहीं, 74 में ना, सॉरी सॉरी सॉरी, हाँ 74 में, 72 में, 72 में क्या हुआ था, प्रथम आग की भट्टी स्थापित हुई थी, स्थापना होता है 64 में, सॉरी, हाँ तो 72 में याद रखिएगा कि आग की प्रथम भट्टी स्थापित हुई थी। अगर 72 ऑप्शन में रहता तो ये हम करते, लेकिन 74 है तो यही आंसर करेंगे ऑप्शन सी। ठीक, चलिए अगले क्वेश्चन का उत्तर कर दीजिएगा कि बोकारो स्टील प्लांट में किस वर्ष आग की प्रथम भट्टी स्थापित की गई थी। अभी हमने बताया कि 2 अक्टूबर का समय है और सभी लोग बता रहे हैं किसका किसका बर्थडे है, तो महात्मा गांधी, लाल बहादुर शास्त्री और कस्तूरबा गांधी। गजब। चलिए बताइए इस प्रश्न का उत्तर, प्रथम भट्टी कब स्थापित की गई थी? 2 अक्टूबर को 1972 को। प्रथम उत्पादन हमने बता दिया, प्रथम उत्पादन 1974 को। ये आपको याद रखना है, रूस की सहायता से स्थापित हुआ है, माराफारे में स्थित है और दामोदर नदी घाटी के तेनुघाट और गरगा डैम के समीप है। तेनुघाट किस नदी पर बना हुआ है? किस नदी पर बना हुआ है? आंसर करिए तो तेनुघाट। नेक्स्ट क्वेश्चन का उत्तर करते हुए, बोकारो स्टील संयंत्र इनमें से किस स्थान पर अवस्थित है? ये बोकारो में, इतना तो आप जानते हैं। और बोकारो का पुराना नाम क्या है बताइए? बोकारो का पूरा नाम तो आप कहेंगे कि माराफारे है। तो ऑप्शन ए इस प्रश्न का उत्तर होगा। जितने भी ए आंसर कर रहे हैं, किसके सहायता से? रूस की सहायता से। किस क्रम का है? तो चौथा सबसे बड़ा इस्पात संयंत्र है। ठीक है, दामोदर नदी घाटी के किस डैम के समीप है? तो तेनुघाट और गरगा डैम, गरगा डैम के समीप है। तेनुघाट और गरगा डैम के समीप है। अगले क्वेश्चन का उत्तर करेगा सभी कोई। ये लीजिए, किस देश की सहायता से, किस देश की सहायता से? देखिए आप अगर देखेंगे चेकोस्लोवाकिया, चेकोस्लोवाकिया की सहायता से क्या स्थापित किया गया था, याद है आपको? एच ई सी, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। रूस और चेकोस्लोवाकिया की सहायता से बना था H E C, heavy engineering corporation, जो हटिया रांची में, हटिया रांची में। इसकी स्थापना 1958 में होती है। आगे हम बात करेंगे इसके बारे में। चलिए, लेकिन बोकारो इस्पात संयंत्र की स्थापना रूस, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। 64 में 29 जनवरी को। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े, बढ़ते हैं गाइस। ये लीजिए, आंसर करेगा कि कौन सा सत्य है इसके बारे में, बोकारो स्टील प्लांट के बारे में कौन सा सत्य है ये बता दीजिए। देखिए चौथा सबसे बड़ा इस्पात संयंत्र, बिल्कुल सही बात है। पहला टिस्को आप जानते हैं, जिसकी स्थापना 1907 में, नाम बदल के टाटा स्टील कर दिया गया 2005 में। सेल यानी कि steel authority of India limited के अंतर्गत कार्यरत है, बिल्कुल सही बात है। ये सेल के अंतर्गत कार्यरत है, ये बिल्कुल सही बात है। तो दोनों उपरोक्त दोनों कथन सत्य है इस, ठीक है, सी ऑप्शन हो जाएगा। तो जितने भी सी कर रहे हैं सही है।
नेक्स्ट, झारखंड के किस स्थान पर एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड द्वारा एल्यूमिनियम उद्योग की स्थापना की गई है? इस प्रश्न का उत्तर करिए। तो चलिए एक बार हम बोकारो से रिलेटेड फटाफट से रिवीजन कर लेते हैं, बोकारो से रिलेटेड रिवीजन कर लेते हैं। एक चीज़ यहाँ पर छूट रहा है, चलिए पहले बता दिए कि क्वेश्चन नंबर कौन सा था गाइस, तेईस। ओहो, ये तो कुछ छूट रहा है मेरे ख्याल से। अच्छा अच्छा, सॉरी गाइस, कुछ क्वेश्चन यहाँ पर छूट गए हैं। अच्छा, कुछ क्वेश्चन छूट गए हैं। अच्छा, मैं रिवीजन करा ले रहा हूँ जिससे क्वेश्चन अराइज हो सकता है। कुछ क्वेश्चन छूट गए हैं, राइट, तो ये थोड़ा सा मिस्टेक है, तो इसके लिए वेरी वेरी सॉरी। तो जो क्वेश्चन छूट रहे हैं ना वो हम समराइज़ कर दे रहे हैं यहाँ पर। तो देखिए अगला क्वेश्चन यही बनता है कि कोकिंग कोयला बोकारो को, बोकारो इस्पात संयंत्र को कहाँ से मिलता है? कोकिंग कोयला तो ये झरिया से मिलता है। कहाँ से मिलता है कोकिंग कोयला? ये झरिया से मिलता है, सबसे पहले याद रख लीजिए। और यहीं पर देख लीजिए कि टिस्को को भी कहाँ से मिल रहा था? झरिया से मिल रहा था। और कहाँ से मिल रहा था बताइए? तो कहाँ से मिल रहा? बफरिंग, बफरिंग नहीं भाई, ये तो गलत बात है, बफरिंग नहीं होना चाहिए। कोकिंग कोयला झरिया और रानीगंज से मिल रहा था टिस्को को, ठीक है। उसके बाद लौह अयस्क, लौह अयस्क कहाँ से मिल रहा है? तो ये क्योंझर के खान से मिल रहा है, क्योंझर के खान से मिल रहा है। क्लास ओवर हो गया? नहीं, ऐसा क्यों लग रहा है कि क्लास ओवर हो गया? सर डेली नेट चल रहा था दैट, नहीं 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 नहीं, एक बार रिफ्रेश करिए, सभी को रिफ्रेश करिए, रिफ्रेश। हम्म, तो लौह अयस्क कहाँ से मिलता है? तो क्योंझर की खान से मिलता है, क्योंझर की खान से मिलता है, याद रखिएगा। और चूना पत्थर कहाँ से मिलता है? चूना पत्थर, चूना पत्थर मिलता है कहाँ से? मध्य प्रदेश से। देखिए डिफरेंस क्या है, लौह अयस्क, लौह अयस्क जो है वो कहाँ से मिल रहा था टिस्को को, बताइए? तो आप कहेंगे कि मयूरभंज से मिल रहा था और नोवामुंडी का खान से मिल रहा था। और ये जो बोकारो है इसको कहाँ से मिल रहा है? क्योंझर से मिल रहा है। चूना, चूना जो बोकारो इस्पात संयंत्र है उसको कहाँ से मिल रहा है? मध्य प्रदेश से। लेकिन टिस्को को कहाँ से मिल रहा था? तो आप कहेंगे कि सुंदरनगर से मिल रहा था, सुंदरनगर ओडिशा से। और कहाँ से मिल रहा था? सुंदरनगर के अलावा और कहाँ से मिल रहा था बताइए? सुंदरनगर ओडिशा से मिल रहा था। ये कहाँ पर? तो ये टिस्को के लिए था, ये हमने आपको बताया था, ठीक है। चलिए, तो ये क्वेश्चन छूट रहा था जो मैंने कवर कर दिया है। चलिए थर्टी थ्री का आंसर कर दीजिए एक बार कि झारखंड के किस स्थान पर एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड द्वारा एल्यूमिनियम उद्योग की स्थापना की गई है, बताइए इस प्रश्न का उत्तर। एल्यूमिनियम उद्योग की स्थापना की गई है 1938 में। कहाँ पर? मुर्री में। कहाँ पर? मुर्री में। घाटशिला में तांबा उद्योग, तांबा उद्योग 1924 में। माराफारी बोकारो में 1964 में, ठीक है। धुरवा रांची में क्या किया गया है? धुरवा रांची में अगर आपसे पूछेगा तो धुरवा रांची से याद रखिएगा, garden reach ship builders and engineering limited, ये धुरवा रांची में है। मैं रिपीट कर रहा हूँ, धुरवा में क्या है? Garden reach ship builders and engineering limited, ये आपको, अ, धुरवा में देखने को मिलेगा। मुर्री में हमने बता दिया कि 1938 में एल्यूमिनियम उद्योग की स्थापना की गई थी, ये रांची में है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए मुर्री सभी की तरफ से आंसर आ रहा है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, जितने भी आंसर कर रहे हैं। 38 में मुर्री रांची में इसकी स्थापना की जाती है, ए ऑप्शन।
थर्टी थ्री का ए ऑप्शन। नेक्स्ट, झारखंड के मुरी नामक स्थान पर किस वर्ष एल्यूमिनियम उद्योग की स्थापना की गई थी? चलिए सभी को आंसर कर दीजिएगा। बताइए थर्टी फोर का आंसर करें आप, और सभी की तरफ से आंसर आना चाहिए। हमने बता दिया है कि उन्नीस सौ अड़तीस, उन्नीस सौ अड़तालीस में अभी अभी हमने क्या देखा था, डिस्को से संबंधित है, याद है आपको? तो हमने बताया था कि टाटा समूह ने क्या किया कि अपने उद्योग का विस्तार किया, और उद्योग का विस्तार करते हुए जमशेदपुर में टाटा इंजीनियरिंग एंड लोकोमोटिव की स्थापना की थी। हमने बताया था उन्नीस सौ अड़तालीस से रिलेटेड। उन्नीस सौ अड़तालीस से रिलेटेड आप एक चीज़ और याद रख सकते हैं, डीवीसी की स्थापना, यानी कि सात जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस को डीवीसी की स्थापना होती है, ये आप ध्यान रख सकते हैं। तो ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, जितने भी ए आंसर कर रहे हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, आंसर करिए कि मुरी में स्थित एल्यूमिनियम उद्योग को निम्न में से किस स्थान से मुख्य रूप से बॉक्साइट की प्राप्ति होती है? बॉक्साइट किसका अयस्क है? तो एल्यूमिनियम का ही अयस्क है। बॉक्साइट की प्राप्ति कहाँ से होती है? आप ये आंसर कर दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। और ये भी याद रखिएगा कि भारत में जो एल्यूमिनियम अयस्क है जिसका नाम है एल्यूमिना, ये झारखंड से सिक्सटीन परसेंट मिलता है। कितना परसेंट? याद रखिएगा, झारखंड से सिक्सटीन परसेंट मिलता है भारत को। भारत को जो एल्यूमिनियम है, एल्यूमिनियम का अयस्क आप देख लीजिए, एल्यूमिना, एल्यूमिना कहाँ से मिलता है? तो झारखंड से मिलता है। कितना परसेंट? तो सिक्सटीन परसेंट, ये आपको ध्यान रखना है, राइट। चलिए तो इस प्रश्न का उत्तर करें आप। क्या बात है, लोहरदगा सभी को आंसर कर रहे हैं। थर्टी फाइव का डी ऑप्शन हो जाएगा लोहरदगा से, राइट, ऑप्शन नंबर डी। तो जितने भी डी आंसर कर रहे हैं, डी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और आंसर कर दीजिएगा कि झारखंड राज्य के मुरी स्थित एल्यूमिनियम उद्योग से एल्यूमिना बनाकर इसे किस स्थान पर भेज दिया जाता है? तो देखिए सबसे पहले तो केरल भेजा जाता है, फिर कलकत्ता भेजा जाता है, मुंबई भेजा जाता है, तीनों हो जाएगा। लेकिन क्षेत्र आपको याद रखना है कि अलवाई केरल भेजा जाता है। क्या भेजा जाता है? तो याद रखिएगा एल्यूमिना। कितने परसेंट? तो सिक्सटी परसेंट। कहाँ पर भेजा जाता है? भारत में। भारत में सप्लाई जो किया जाता है झारखंड से वो सिक्सटीन परसेंट किया जाता है, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट वन. तो अलवाई केरल, उसके बाद बेलूर कोलकाता और लेई मुंबई। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का उत्तर होगा, जितने भी डी आंसर करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। बताइएगा कि झारखंड का निम्न में से कौन सा स्थान सीमेंट उद्योग के लिए विख्यात नहीं है? कौन सा सीमेंट उद्योग के लिए विख्यात नहीं है? इस प्रश्न का उत्तर एक एक लाइक और शेयर करते हैं, ईमानदारी से ये काम कीजिएगा, एक एक लाइक करिए और एक एक शेयर करिए, सभी को एक एक लाइक और शेयर कर दीजिएगा ईमानदारी से। लाइक की संख्या बहुत कम है गाइस, अगर आपके लिए मैं मेहनत कर रहा हूँ तो मैं इतना उम्मीद कर सकता हूँ कि आप एक एक लाइक कर सकते हैं। थर्टी सेवन का आंसर कर दीजिएगा। क्या बात है, सभी को आंसर कर रहे हैं। थर्टी सेवन का आंसर ऑप्शन नंबर क्या होगा? देखिए जपला पलामू में है, देखिए कहाँ कहाँ है ये आप समझ लीजिए कहाँ कहाँ पर है। तो देख लीजिए, एक तो आपको सबसे पहले जपला पलामू में देखने को मिलेगा, जपला पलामू में देखने को मिलेगा। उसके बाद झींक पानी पश्चिमी सिंहभूम में देखने को मिलेगा। उसके बाद खल्लारी में, खल्लारी कहाँ पर है? रांची में आपको देखने को मिलेगा। सिंदरी, सिंदरी धनबाद में आपको देखने को मिलेगा। जमशेदपुर पूर्वी सिंहभूम में देखने को मिलेगा।
राइट, याद रखिएगा। डेमोटाड़ हजारीबाग में आपको देखने को मिलेगा, लेकिन झरिया धनबाद में आपको नहीं देखने को मिलता है, ठीक है। धनबाद में कौन सा स्थान है? तो धनबाद में वो सिंदरी का स्थान है, जिसके लिए विख्यात है सिंदरी। सिंदरी ज़रूर है लेकिन झरिया नहीं है, ठीक है जी। तो बी ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। जितने भी बी आंसर करने की कोशिश कर रहे हैं, option number B is correct one, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। एक एक लाइक कीजिए अगले क्वेश्चन का आंसर करते हुए। झारखंड राज्य इनमें इनमें से कौन सा सीमेंट उद्योग लोह इस्पात के अवशिष्ट पर आधारित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अवशिष्ट पर आधारित है, इस शब्द पर गौर करना है आपको और इसका सही आंसर करना है। थर्टी एट का आंसर क्या होगा? तो देखिए झींक पानी का लफाज सीमेंट उद्योग बिल्कुल सही है, जमशेदपुर का लफाज सीमेंट उद्योग बिल्कुल, तो झींक पानी का और जमशेदपुर का उपरोक्त तो दोनों इस प्रश्न का उत्तर होगा सी ऑप्शन, सी ऑप्शन, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, आंसर करेगा कि झारखंड राज्य में प्रथम सीमेंट उद्योग की स्थापना किस वर्ष की गई थी और कहाँ पर की गई थी, ये बताइएगा ज़रा। तो प्रथम सीमेंट उद्योग की स्थापना याद रखिएगा 1921 में इसकी स्थापना की गई थी गाइस, जपला में। जपला कहाँ पर है? तो आप कहेंगे कि पलामू में। पलामू का नया किला और पुराना किला किसने किसने बनाया था और किसके समकालीन थे? आंसर करेगा ज़रा। पलामू का नया किला और पुराना किला किसने बनवाया था और वो किसके समकालीन थे? इस प्रश्न का उत्तर करिए। वेरी गुड, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का उत्तर होगा। 1930 से रिलेटेड क्या याद रखिएगा कि तांबा का शोधन शोधन केंद्र की स्थापना की गई थी। तांबा उद्योग की शोधन केंद्र स्थापित किया गया था 1930 में, आगे हम बताएंगे आपको। और 1911 में टिस्को में लोहे का उत्पादन शुरू हुआ था। इन तमाम चीज़ों को याद रखिएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बताइए? इस प्रश्न का उत्तर है, जितने भी सी कर रहे हैं सी इस प्रश्न का सही उत्तर है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। बताइएगा कि झारखंड राज्य में प्रथम सीमेंट उद्योग की स्थापना किस स्थान पर की गई थी, ये आप आंसर कर दीजिएगा। चलिए आंसर कर दीजिएगा। प्रथम सीमेंट उद्योग, देखिए सिंदरी धनबाद में प्रथम उर्वरक कारखाना स्थापित की गई थी 1951 में, ठीक है, ये आपको याद रखना है, ये आपको याद रखना है। और झींक पानी पश्चिमी सिंहभूम में ये सीमेंट का भी यहाँ पर भी उद्योग है, लेकिन यहाँ पर प्रथम पूछ लिया है इसलिए इसका आंसर जपला हो जाएगा, जैसा कि हमने बताया कि 1921 में इसकी स्थापना होती है। क्या बात है, आंसर आ रहा है नया किला मेदिनी राय। चलिए बहुत बढ़िया। अब मैंने क्वेश्चन पूछा था कि पलामू के नया किला और पुराना किला की स्थापना किसने किया है, तो नया किला की स्थापना मेदिनी राय ने, जो कि औरंगजेब के समकालीन था। उसके बाद पुराना किला प्रताप राय, जो कि शाहजहाँ के समकालीन था, ये आपको याद रखना था। अगला क्वेश्चन, भारी इंजीनियरिंग उद्योग संयंत्र यानी कि H E C heavy engineering corporation Jharkhand के किस स्थान पर अवस्थित है? इस प्रश्न का उत्तर कर दीजिएगा एक एक लाइक और शेयर करते हुए ईमानदारी से। सभी की तरफ से हम उम्मीद करते हैं इसका आंसर आएगा। क्या बात है, H E C Hatia Ranchi में, कहाँ पर है ये? हटिया रांची में है। स्थापना कब होती है बताइए?
स्थापना कब होती है? तो आप कहेंगे कि 1958 में यहाँ पर स्थापना होती है। इसकी स्थापना होती है 1958 में। उत्पादन कब शुरू होता है? 1964 में इसका उत्पादन शुरू हो जाता है। 1958 में भी किस डेट को हुआ था? तो 31 दिसंबर याद रखिएगा, 31 दिसंबर 1958 को इसकी स्थापना होती है। और यहाँ पर उत्पादन कब शुरू हो जाता है? तो 1964 में यहाँ पर उत्पादन शुरू हो जाता है। इसके अंतर्गत तीन संयंत्र कार्यरत हैं। तीन संयंत्र कौन-कौन से कार्यरत हैं ये आपको याद रखना चाहिए। तो heavy, heavy machine building plant, ठीक है, याद रखना है। दूसरा याद रखना है heavy, heavy machine tools plant, पहले बिल्डिंग प्लांट, पहले बिल्डिंग प्लांट, उसके बाद टूल्स प्लांट, राइट। और तीसरे नंबर पे याद रखा, रखना है foundry forge plant, foundry forge plant. इसमें और क्या याद रखना चाहिए आपको? तो जो पहला वाला है, फर्स्ट वाला है, ये रूस की सहायता से बना था, रूस की सहायता से। और ये जो दोनों बना था लास्ट वाला, ये चेकोस्लोवाकिया की सहायता से। तो आप कह सकते हैं कि जो एस ई सी की स्थापना है वो चेकोस्लोवाकिया और रूस की सहायता से किया गया था, ये हमने आपको बता दिया, ठीक है, याद रख लीजिएगा। इस प्रश्न का उत्तर है हटिया रांची। इस प्रश्न का उत्तर होगा जितने भी बी आंसर कर रहे हैं। सीमेंट उद्योग अभी हमने देखा 1921 में जबला पलामू में, राइट, ओके। बताइएगा कि किस देश की सहायता से भारी इंजीनियरिंग उद्योग यानी कि एच ई सी की स्थापना की गई? तो इस प्रश्न का उत्तर आप कर सकते हैं। देखिए चिलोवाक-, चेकोस्लोवाकिया की सहायता से दो इंडस्ट्रीज़ की स्थापना की गई है, heavy machine tools plant, tools plant और एक और कौन, foundry forge plant, foundry forge plant, ठीक है। टूल्स के जगह पे बस आप यहाँ पर क्या कर लीजिए, बिल्डिंग। तो हैवी मशीन बिल्डिंग प्लांट की बात करेगा तो ये रूस की सहायता से, ये रूस की सहायता से, और ये दोनों जो है वो चेकोस्लोवाकिया की सहायता से, ये आपको ध्यान रखना है। तो ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का उत्तर होगा। जितने भी ए आंसर कर रहे हैं बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। कब इसकी स्थापना की गई है? तो हमने बताया कि इकतीस दिसंबर, इकतीस दिसंबर 1958 को इसकी स्थापना की जाती है और उत्पादन शुरू हो जाता है 1964 को, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करें, ओके। भारी इंजीनियरिंग उद्योग यानी कि हैवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन की स्थापना या इंडस्ट्रीज़ की स्थापना किस वर्ष की गई? हैवी इंडस्ट्रीज़ बताइए, हैवी इंजीनियरिंग बताइए, हैवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन की स्थापना कब होती है? इस प्रश्न का उत्तर आप कर सकते हैं, हैवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन, बिल्कुल। तो मैंने बता दिया है कि 1958 में इसकी स्थापना की जाती है। डेट अगर आप याद रखना चाहें तो 31 दिसंबर, ये आप चाहें तो याद रख सकते हैं, ठीक है, ठीक है, 31 दिसंबर को याद रखिएगा। और उत्पादन तो आप जानते हैं कि 1964 में इसकी स्थापना की गई है चेकोस्लोवाकिया और रूस की सहायता से। चेको चेकोस्लोवाकिया से रिलेटेड आपको क्या याद रखना था, हैवी मशीन टूल्स प्लांट और फाउंड्री फोर्ज, ये दोनों चेकोस्लोवाकिया की मदद से। और बस टूल्स की जगह पे आप बिल्डिंग लगा लीजिए, यानी कि हैवी मशीन बिल्डिंग प्लांट, ये रूस की सहायता से, ये हमने आपको बता दिया था। B option. Next, भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किस वर्ष भारी इंजीनियरिंग उद्योग को देश को समर्पित किया था? देश को कभी उन्होंने समर्पित किया था? थोड़ा सा क्वेश्चन अलग है, लेकिन आप इसका आंसर कर सकते हैं। आंसर करेगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इस उद्योग की स्थापना किस अधिनियम के द्वारा की गई थी? अगर अधिनियम पूछा होता आपसे तब आंसर करते हैं 1956 के जो कंपनी एक्ट है उससे इसकी स्थापना होती है। स्थापना होती है 1958 में 31 दिसंबर को, लेकिन पंडित जवाहरलाल नेहरू ने समर्पित कब किया था? 1963 में देश को समर्पित किया था। तो ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का उत्तर करेंगे जितने भी सी आंसर कर रहे हैं, right. Option number C is correct one. अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करें, चलिए आंसर कर दीजिएगा कि झारखंड में स्थापित हैवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन से किस वर्ष उत्पादन प्रारंभ हुआ था? उत्पादन कब प्रारंभ हुआ था? ऑफिशियली अगर हम बात करते हैं तो आप इसका आंसर कर सकते हैं। चलिए आंसर करें, सभी की तरफ से इसका आंसर आना चाहिए, आंसर कर दीजिएगा सभी को। 1964 एग्जैक्टली 1964 इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। और पंडित जवाहरलाल नेहरू ने देश को कब समर्पित किया था? तो 1963 में इन्होंने देश को समर्पित किया था। ये हैवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन आपको याद रखना है। और इसका उत्पादन शुरू हुआ था 1964 में और 58 में आप जानते हैं कि इसका स्थापना हुआ था 31 दिसंबर को। क्लियर, रूस और चेकोस्लोवाकिया की मदद से। बताइएगा ज़रा कि हैवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन द्वारा निम्न में से किस संयंत्र की स्थापना नहीं की गई थी? देखिए सबसे पहले हैवी मशीन बिल्डिंग प्लांट की स्थापना बिल्डिंग बी आर रूस की सहायता से, heavy tools plant tools plant Czechoslovakia की मदद से, ठीक है। उसके बाद हैवी मोटर व्हीकल ऐसा कुछ है नहीं, फाउंड्री फोर्स ये भी चेकोस्लोवाकिया की मदद से। तो आप देख लिए ना कि जो मशीन बिल्डिंग आप देख रहे हैं वो रूस की सहायता से बना है, रूस की सहायता से बना है। और ये जो दोनों देख रहे हैं, टूल्स वाला देख रहे हैं, हैवी मशीन टूल्स प्लांट और फाउंड्री फोर्स, ये दोनों ही चेकोस्लोवाकिया की मदद से बना हुआ है, चेकोस्लोवाकिया की मदद से। लेकिन इसमें ऑप्शन नंबर सी जो है ये कोई ऐसा इंडस्ट्री नहीं है जो कि एच ई सी के द्वारा है, तो ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का उत्तर है जितने भी कर रहे हैं। ये लीजिए कुछ अलग क्वेश्चन आपके सामने है कि झारखंड के किस स्थान पर Garden Reach Ship Builders and Engineering Limited अवस्थित है। वेरी इंपॉर्टेंट, आप इसका आंसर कर सकते हैं, आंसर करने की कोशिश करेगा, सभी को आंसर करने की कोशिश कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। बताइएगा ज़रा। सेशन अच्छा लग रहा है ना गाइस? अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक की संख्या कम क्यों है, वाई? मतलब आपके लिए हम इतना मेहनत कर सकते हैं कि आप एक मेहनत नहीं कर सकते। फटाफट से एक एक लाइक शेयर करिए तो ज़रा सा। और जितने भी नए लोग हैं पहली बार सेशन देख रहे हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नए लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धुरवा रांची ए ऑप्शन, तो जितने भी ए आंसर कर रहे हैं ए इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। और रांची में क्या क्या है बताइए? और रांची नामकुम में आपको देखने को मिलेगा भारत वेस्टफालिया लिमिटेड, रांची में ही है, राइट। उसके बाद टाटे सिलवे में आपको देखने को मिलेगा जो कि रांची में ही है। Usha Martin black wire ropes limited आपको रांची में देखने को मिलेगा। रांची में और भी हम बता रहे होंगे, लेकिन फिलहाल याद रखिएगा कि Garden Reach Ship Builders and Engineering Limited अवस्थित है धुरवा रांची में, ए ऑप्शन।
नेक्स्ट कि झारखंड राज्य के किस स्थान पर भारत वेस्टफालिया लिमिटेड अवस्थित है। पहला हमने बता दिया कि Garden Reach Ship Builders and Engineering Limited Dhurwa Ranchi में है। उसके बाद नामकुम में हमने क्या बताया था अभी, नामकुम में हमने बताया था कि भारत वेस्टफालिया लिमिटेड है। उसके बाद रांची टाटा सिल्वे में हमने बताया कि Usha Martin black wire ropes limited है। तो ये आप ध्यान रख सकते हैं। आंसर क्या हो जाएगा बताइए, Westfalia Namkum Ranchi, option B. ठीक है, जपला पलामू में सीमेंट उद्योग 1921, घाटशिला में तांबा उद्योग 1924। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। झारखंड के किस स्थान पर Usha Martin black wire ropes limited अवस्थित है? तो ये तो हमने बता दिया। चलिए आंसर करिए सभी को। तो टाटा स्टील में रांची, एवरीबॉडी नोज, तो सी ऑप्शन हो जाएगा। अभी तुरंत हमने बताया था ना। ओके, अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि झारखंड राज्य के किस जिले में एशियन रिफैक्टरीज लिमिटेड अवस्थित है? एशियन रिफैक्टरीज लिमिटेड कहाँ पर है, ये आप आंसर कर दीजिएगा। ये है बोकारो में। बोकारो में भी कहाँ पर है, ये आंसर करिए। तो ये बोकारो में ही आपको याद रखना है। और, और एक चीज़ और याद रख लीजिएगा कि Asian explosive factory, Indian explosive factory जो कि बहुत फेमस है, ये गोमिया बोकारो में है, ये भी बोकारो में है। ठीक है, तो इसका आंसर होगा बोकारो। रांची में हमने कौन कौन सा तीन बताया है बताइए। तो धुरवा में हमने बताया कि Garden Reach Ship Builders and Engineering Limited Dhurwa Ranchi में। नामकुम में हमने बताया कि भारत वेस्टफालिया लिमिटेड। उसके बाद Usha Martin black wire ropes limited Tata Silve में, राइट, ये हमने बता दिया है। और एशियन रिफैक्टरीज लिमिटेड बोकारो में है। और गोमिया में हमने क्या बताया था, Indian explosive factory, Indian explosive factory कहाँ पर है, तो गोमिया में है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, गोमिया में है। चलिए धनबाद में बता दीजिएगा कि निम्नलिखित में से किस स्थान, स्थान पर धनबाद इंजीनियरिंग वर्क्स अवस्थित है। चलिए धनबाद इंजीनियरिंग वर्क्स अवस्थित है कहाँ पर, आंसर करें सभी कोई, सभी की तरफ से आना चाहिए। कुमार धुब्बी याद रखिएगा, कुमार धुब्बी, ठीक है, कुमार धुब्बी। अच्छा, धनबाद की बात आई है तो कम से कम धनबाद से रिलेटेड दो और इंडस्ट्रीज आप जान लीजिए। हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड, नोट करिए, हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड भी कहाँ पर है, धनबाद में है। इसके अलावा आपको याद रखना है कि new standard engineering, new standard engineering कहाँ भी है, तो ये भी धनबाद में है। और धनबाद इंजीनियरिंग वर्क्स कहाँ पर है, तो ये है कुमार धोबी धनबाद में। ठीक है, ओके। आंसर करेगा कि निम्न में से कौन सा संयंत्र जमशेदपुर में अवस्थित नहीं है। कौन सा जमशेदपुर में अवस्थित है ये हम पहले बात कर लेते हैं, कौन कौन सा अवस्थित है ये बात करते हैं। तो देखिए Tata engineering and locomotive company Telco, ये जमशेदपुर में आपको देखने को मिलेगा। Tata steel and wire product limited, ये जमशेदपुर में आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद इंडियन ट्यूब कंपनी लिमिटेड, ये जमशेदपुर में देखने को मिलेगा। रेलवे इंजीनियरिंग वर्कशॉप, ये जमशेदपुर में देखने को मिलेगा। अब बता दीजिए आप किसमें से कौन सा आपको नहीं देखने को मिल रहा है। तो जो हमने बताया था कि हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड है, ये एक्चुअली में है धनबाद में, ये कहाँ पर है? ये धनबाद में है। बाकी जो आप ये तीनों देख रहे हैं ये जमशेदपुर में है, ये आप याद रखिएगा। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा बताइए? ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का उत्तर होगा, जितने भी ए कर रहे हैं, ठीक है। हाँ, 53 का आंसर हो जाएगा ए। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। बताइएगा कि कारगली नामक स्थान निम्न में से किस लिए प्रसिद्ध है? करगली, क्या आप आंसर कर सकते हैं? करगली, और ये करगली कहाँ है ये बता दीजिएगा सभी को। करगली किस लिए फेमस है? करगली, क्या बात है, ऑप्शन नंबर सी, तो कोल वाशरी है करगली। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का उत्तर होगा, जितने भी आंसर कर रहे हैं करगली, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्वी भारत का सबसे बड़ा उर्वरक कारखाना निम्न में से कहाँ पर स्थित है? पूर्वी भारत का, चलिए इस प्रश्न का उत्तर कर दीजिएगा, very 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 important question. पूर्वी भारत का सबसे बड़ा उर्वरक कारखाना कहाँ पर अवस्थित है? अच्छा, जो हमने करगली पूछा था, करगली कहाँ पर है बताइए, आपने बताया ही नहीं। करगली है बोकारो में। कहाँ पर है? बोकारो में। और बोकारो से रिलेटेड आपको तीन चीज़ याद रखना था। क्या क्या याद रखना है? तो सबसे पहले तो याद रखना है कि एशियन, एशियन रिफैक्टरीज लिमिटेड है, उसके बाद इंडियन एक्सप्लोसिव फैक्ट्री है, और उसके बाद करगली का जो वाशरी है वो है बोकारो में, ठीक है, ये आपको याद रखना था। चलिए 55 का आंसर करें आप। क्या बात है, ऑप्शन नंबर बी सिंदरी। सिंदरी कहाँ पर है? धनबाद में। और धनबाद से रिलेटेड कौन कौन सा हमने फैक्ट्रीज आपको याद रखने को कहा है बताइए। तो सबसे पहले उर्वरक कारखाना आप जान, जान लीजिए कि इसकी स्थापना 1951 में होती है। इसके अलावा धनबाद में आपको तीन चीज़ याद रखना था। धनबाद इंजीनियरिंग वर्क्स, ये कुमारधुबी धनबाद में है, कुमारधुबी धनबाद में है। उसके बाद हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड, ये भी कहाँ पर है? ये भी धनबाद में है। New standard, new standard engineering भी कहाँ पर है? तो ये भी धनबाद में है, जो धनबाद से रिलेटेड आपको याद रखना था। वैसे इस प्रश्न का उत्तर है option number B Sindri Dhanbad 1951 में इसकी स्थापना होती है। इनमें से किस स्थान पर भारत के प्रथम उर्वरक कारखाना की स्थापना की गई, ये आपको बताना है। तो सिंदरी धनबाद में की गई ना 1951 में, 1951 में, ये आपको ध्यान रखना था, हमने आपको बता दिया था। तो आंसर, और कुमारधुबी में अभी हमने क्या देखा बताइए? कुमारधुबी में अभी हमने क्या देखा याद है आपको? Dhanbad engineering, engineering works, Dhanbad engineering work, works ये आपका धनबाद में है। लेकिन इस प्रश्न का उत्तर है option number B Sindri Dhanbad 1951, 1951, right. चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। बताइएगा भारत के प्रथम उर्वरक कारखाने की स्थापना सिंदरी धनबाद में किस वर्ष की गई? बार बार हम बता रहे हैं 1951 में, सी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन बताना है आपको, ये आंसर कर सकते हैं कि झारखंड के सिंदरी उर्वरक कारखाना से निम्न में से कौन सा उर्वरक का उत्पादन किया जाता है? That's a very important one, और इसका आंसर आप कर सकते हैं। चलिए बताइएगा इसका आंसर सभी को। अच्छा, एक चीज़ और मैं बताऊं आपको कि जो आप सिंदरी धनबाद में देख रहे हैं 1951 में सिंदरी धनबाद में इसकी स्थापना होती है प्रथम उर्वरक कारखाना। इसका नाम बदल दिया जाता है 2016 में, नाम बदल दिया जाता है 2016 में, और क्या कर दिया जाता है ये आपको बता रहा है। तो 16 जून या 15, मतलब 15 जून होता है ना शायद, हाँ 15 जून 2016 याद रखिएगा, राइट। तो पंद्रह जून 2016 को इसका नाम बदल जाता है। क्या नाम हो जाता है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बताइए। तो याद रखिएगा हिंदुस्तान उर्वरक केमिकल लिमिटेड, ये आपको याद रखना है, राइट। ये 2016 में इसका नाम बदल जाता है। मैं रिपीट कर रहा हूँ, हिंदुस्तान उर्वरक और रसायन लिमिटेड, ये आपको याद रखना है, ठीक है। हिंदुस्तान उर्वरक और रसायन लिमिटेड, इसका नाम बदल जाता है 2016 में। इस प्रश्न का उत्तर करिए तो अम और यूरिया हो जाएगा, नाइट्रेट हो जाएगा, अमोनियम सल्फेट हो जाएगा, डी ऑप्शन। तो डी जितने भी कर रहे हैं सही है, D option is correct one. Next, Indo एशियाई ग्लास फैक्ट्रीज निम्नलिखित में से किस स्थान पर अवस्थित है? ये तो आप बता ही सकते हैं, और किसकी सहायता से बना था ये भी आप बता ही दीजिए ज़रा। चलिए सभी को आंसर कर दीजिएगा, सभी की तरफ से इसका आंसर आना चाहिए। जापान की सहायता से बना था, सबसे पहले तो आप ये याद रखिए जापान की सहायता से बना था, और ये रामगढ़ में है। मैंने इतना हिंट कर दिया है, आप आंसर करिए। रामगढ़ में है, रामगढ़ जिला में है, भुरकुंडा याद रखिए, राइट, बी ऑप्शन हो जाएगा भुरकुंडा में। इंडो एशियाई ग्लास फैक्ट्रीज कहाँ पर है? तो भुरकुंडा, जो कि जापान की सहायता से बना हुआ है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े। अच्छा एक चीज़ और याद रखिएगा कि कांच के उत्पादन के लिए और भी कौन-कौन सा क्षेत्र है, तो कतरासगढ़ है, फिर अम्बोना है जो धनबाद का क्षेत्र है, कांद्रा है सिंहभूम का क्षेत्र है, ये आप याद रख सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। रामगढ़ जिले के भुरकुंडा नामक स्थान पर अवस्थित इंडो एशियाई ग्लास फैक्ट्रीज की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई थी? तो अभी हमने बताया था जापान के सहयोग से। बताइएगा कि झारखंड राज्य के इनमें से कौन सा स्थान कांच हेतु जाना जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अभी बताया था कतरासगढ़, अम्बोना और कांद्रा, डी ऑप्शन हो जाएगा, डी ऑप्शन हो जाएगा। कतरासगढ़ धनबाद, अम्बोना धनबाद, कांद्रा सिंहभूम और क्या, ये सारे के सारे उपरोक्त सभी इसका आंसर होगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। एक एक लाइक करिएगा इस अगले क्वेश्चन का उत्तर करते हुए, झारखंड राज्य में कांच उत्पादन के प्रमुख केंद्रों को कच्चे माल की प्राप्ति इनमें से किस स्थान से होती है? That's a very very important one. सबसे पहले हमने देखा कि जो ग्लास फैक्ट्रीज है उसका नाम क्या है, तो एशियन, अ, ए, मतलब ऐसे बोल सकते हैं कि, अ, इंडो एशियाई ग्लास फैक्ट्री हमने बताया था, इंडो एशियाई ग्लास फैक्ट्री जिसकी स्थापना जापान की मदद से की जाती है। जापान की मदद से कहाँ पर? रामगढ़ में, भी कहाँ पर? भुरकुंडा में। तो राजमहल पहाड़ी, मंगल घाट, पत्थर घाट, डी ऑप्शन इसका आंसर होगा, ठीक है। जितने भी डी आंसर करने की कोशिश कर रहे हैं सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। बताइएगा कि अल्लाह उत्पादन की दृष्टि से झारखंड राज्य का भारत में कौन सा स्थान है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताइएगा, लाह उत्पादन की दृष्टि से झारखंड राज्य का भारत के राज्यों में कौन सा स्थान है? 63 का आंसर आप कर दीजिएगा, कौन सा स्थान है? लाह, लाह। और आप ये समझ लीजिए कि भारत में कुल लाह का 60%, लगभग 60% जो लाह है वो झारखंड से प्राप्त होता है। 16% हमने क्या बताया था, एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम का जो एल्यूमिना है ना वो झारखंड से मिलता है भारत को, ठीक है। लेकिन 60% क्या मिलता है? लाह मिलता है, लाह मिलता है। और अगर पूछेगा कि लाह का सबसे ज़्यादा उत्पादन किस जिले में होता है, जिला पूछेगा तो खूंटी हो जाएगा, जिला पूछेगा तो खूंटी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और प्रमंडल पूछेगा तो, प्रमंडल पूछेगा तो, प्रमंडल अगर आपसे पूछेगा तब आपका आंसर पलामू होना चाहिए, पलामू होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, नामकुम में एक आप याद रख लीजिएगा कि भारतीय लाह अनुसंधान संस्थान की भी स्थापना की गई थी 1925 में। कहाँ पर? नामकुम में। क्या स्थापना किया गया था 1925, याद रखिएगा, लाह, ठीक है, लाह से रिलेटेड भारतीय लाह अनुसंधान संस्थान, यह भी आपको ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। चलिए आंसर करिए इसका, प्रथम स्थान है, वेरी गुड, ए ऑप्शन, ये जितना भी कर रहे हैं सही है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। बताइएगा कि भारत के कुल लाह उत्पादन का लगभग कितना प्रतिशत झारखंड राज्य में उत्पादित किया जाता है। अभी तुरंत हमने बताया था कि कितना प्रतिशत किया जाता है। हमने बताया था कि भारतीय लाह अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? नामकुम में है। कहाँ पर ये पूछा जाता है, बहुत बार पूछा जाता है, नामकुम में है। और नामकुम कहाँ पर है? रांची में है। स्थापना कब होती है? 1925 में इसकी स्थापना होती है, ये हमने आपको बता दिया था। जिला पूछेगा कि सबसे ज़्यादा ज़्यादा कौन सी ज़िले में होता है, तो याद रखिएगा खूंटी ज़िले में। किस ज़िले में? खूंटी ज़िले में। प्रमंडल अगर आपसे पूछेगा तो पलामू ज़िले में, मतलब पलामू प्रमंडल में। प्रमंडल अगर पूछेगा तो पलामू प्रमंडल में। और झारखंड के जो कुल लाह का उत्पादन है जितना भी होता है उसका 90% जो है ना निर्यात कर दिया जाता है। जितना भी इसका उत्पादन होता है 90% जो है वो क्या कर दिया जाता है, निर्यात कर दिया जाता है। और झारखंड में जो उत्पादित होता है वो 60% होता है, 60%, सी ऑप्शन 60%। और निर्यात कितना कर दिया जाता है? 90% ये निर्यात कर दिया जाता है। अच्छा, इसका पालन कहाँ पर किया जाता है? जो आप देखते हैं लाह के कीड़ों का पालन कहाँ पर किया जाता है, तो आपसे पेड़ पूछा जा सकता है, नोट कर लीजिएगा, एक कुसुम का, पलास का और बेर का पेड़ पर। नोट कर लीजिएगा, कुसुम, पलास और बेर के पेड़ पर जो है ना लाह के कीड़ों का पालन किया जाता है। कुसुम, पलास, बेर, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, कुसुम, पलास, बेर, कुसुम, पलास, बेर, ठीक है। अच्छा, ये देख लीजिए आप कि निम्न में से किस वृक्ष पर, किस वृक्ष पर लाह के कीड़ों को नहीं पाला जाता है, किस पर नहीं पाला जाता बताइए। तो अभी हमने बताया था ना कि कुसुम पलास बेर, कुसुम पलास बेर इस पर पाला जाता है, किस पर नहीं पाला जाएगा? तो नीम पे नहीं पाला जाएगा, कुसुम पलास बेर पे पाला जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का उत्तर होगा, जितने भी आंसर कर रहे हैं।
ये लीजिए, बता दीजिएगा कि झारखंड का कौन सा प्रमंडल, ध्यान दीजिएगा मेरे प्रमंडल आपसे पूछे हुए हैं, प्रमंडल लाह उत्पादन की दृष्टि से सर्वोच्च स्थान रखता है। लाह उत्पादन की दृष्टि से प्रमंडल पूछेगा तब आंसर क्या करेंगे, पलामू करेंगे। लेकिन अगर जिला पूछा होता, जिला पूछा होता तब आपका आंसर खूंटी आता। क्या आता बताइए, तब आपका आंसर खूंटी आता। ये आपको ध्यान रखना था, ये थोड़ा सा डिफरेंस है। जिला पूछा है ना, देख लीजिए अब जिला पूछा है, जिला पूछा है तब खूंटी आंसर करेंगे, ठीक है। मुझे लगता है इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, लाह निर्यात की दृष्टि से झारखंड राज्य का इनमें से कौन सा अत्यंत प्रसिद्ध है, कौन सा स्थान अत्यंत प्रसिद्ध है, ये आप आंसर कर दीजिएगा। वेरी वेरी, और ये आप समझ लीजिए कि मतलब निर्यात की दृष्टि से विश्व में प्रथम स्थान है, विश्व में प्रथम स्थान बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं इतना हिंट कर देता हूँ कि दामोदर टोरी, दामोदर टोरी, चलिए तो मैं बता ही दिया कि दामोदर नदी टोरी लातेहार से निकलती है, मैंने तो बता ही दिया, मुझे पूछने नहीं आया। चलिए, घाघरा जलप्रपात कहाँ पर है बताइएगा, घाघरा जलप्रपात कहाँ पर है, आंसर करिए ज़रा। और इटखोरी में जो भद्रकाली मंदिर है इसका निर्माण किसने करवाया था, निर्माण किसने करवाया था, एक बार आंसर करेंगे आप तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। और विश्व में प्रथम स्थान रखता है इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और हमने बताया कि निर्यात कितना कर दिया जाता है, निर्यात कर दिया जाता है झारखंड से नाइन्टी परसेंट, और भारत को अकेले झारखंड से कितना मिलता है, सिक्सटी परसेंट। सिक्सटीन परसेंट क्या मिलता है, एल्यूमिनियम मिलता है, ये आपको याद रखना था। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड में उत्पादित कुल लाह का लगभग कितना प्रतिशत निर्यात कर दिया जाता है, कितना प्रतिशत निर्यात कर दिया जाता है, और निर्यात करने में भी कौन सा स्थान है, टोरी लातेहार, जो कि विश्व में प्रथम स्थान पर है, ये आपको ध्यान रखना है। तो ए डी ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। जितने भी डी आंसर करने की कोशिश कर रहे हैं, option number D is correct one. चलिए, झारखंड राज्य के किस स्थान पर भारतीय लाह अनुसंधान संस्थान की स्थापना की गई है? अभी हमने बताया था कि इसकी स्थापना 1925 में की गई है और कहाँ पर, नामकुम रांची में, राइट, नामकुम रांची में। अभी तुरंत हमने बात किया था और तुरंत रिवीजन करिए कि धुरवा रांची से हमने क्या बताया था, Garden Reach Ship Builders and Engineering Limited की स्थापना कहाँ पर की गई थी, धुरवा रांची में। टाटा सिल्वर रांची में हमने क्या बताया था, Usha Martin Black Wire Ropes Limited या उषा मार्टिन हमने बताया था कहाँ पर, टाटा सिल्वर रांची में, ठीक है। वैसे इस प्रश्न का उत्तर आपने कर दिया है बी ऑप्शन 1925 को, ठीक है, नामकुम रांची में 1925 को, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, बताइएगा ज़रा, ये अच्छा क्वेश्चन है कि झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2019 से 20 के अनुसार झारखंड राज्य में भारत के कुल रेशम उत्पादन का लगभग कितना प्रतिशत उत्पादित किया जाता है? चलिए आंसर कर दीजिएगा 72 का, सभी की तरफ से उम्मीद करते हैं आंसर आना चाहिए 76% सी ऑप्शन, तो सी जितने भी कर रहे हैं सही है।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि झारखंड राज्य में इनमें से किस क्षेत्र में रेशम का सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है? बताइए, रेशम का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ पर किया जाता है? इस प्रश्न का उत्तर सभी को कर दीजिएगा एक एक। क्या बताया? हजारीबाग, हजारीबाग, हजारीबाग। तो हजारीबाग जितने भी आंसर कर रहे हैं सही है, हजारीबाग इज करेक्ट वन। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि रेशम उत्पादन की दृष्टि से झारखंड राज्य का इनमें से कौन सा क्षेत्र द्वितीय स्थान पर है? पहला तो हजारीबाग हो गया, दूसरा कौन सा स्थान है रेशम में? ये आप आंसर कर दीजिएगा। चलिए सभी को आंसर कर दीजिएगा। और रांची में जो नगड़ी है, नगड़ी, नगड़ी में ही आपका तसर अनुसंधान संस्थान है। तसर अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो याद रखिएगा ये नगड़ी में है, नगड़ी में है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक। चलिए आंसर करिए इसका। 73 का आंसर थोड़ा माफ़ कीजिएगा, इस 73 का आंसर आप ए कर लीजिए, सॉरी सॉरी सिंहभूम हो जाएगा, ठीक है, हजारीबाग नहीं होगा, सिंहभूम होगा, ऑप्शन ए होगा, ठीक है, माफ़ी चाहेंगे इसके लिए, इसका आंसर आप सिंहभूम कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब इसका आंसर करिएगा, द्वितीय स्थान पूछेगा, पहला स्थान सिंहभूम होगा, ठीक है, दूसरा स्थान बताइए 74 का, ये संथाल परगना होगा, बी ऑप्शन संथाल परगना होगा, ठीक है। सिंहभूम में लगभग 40% आपको देखने को मिलता है, याद रखिएगा, और संथाल परगना में 26%, 26% बी ऑप्शन। 75 का आंसर करिए, एक एक लाइक करिए सभी को, एक एक लाइक करिए गाइस, एक एक लाइक करिए, तो एक एक लाइक करिए सभी को ईमानदारी से। अगले क्वेश्चन का उत्तर करते हुए कि झारखंड राज्य में किस स्थान पर तसर अनुसंधान केंद्र की स्थापना की गई है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलिए इस प्रश्न का उत्तर आप सभी लोग कर दीजिएगा, हम भी उम्मीद करते हैं इसका सही आंसर आप कर पाएंगे, सभी को आंसर कर दीजिएगा। बताइए, एक एक लाइक करिए और आंसर करिए, एक एक लाइक। और जितने भी नए लोग हैं ना पहले बार सेशन देख रहे हैं वो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। शानदार सेशन अभी शॉर्ट वीडियोस आपके लिए आएगा, शॉर्ट मत कहिए, आप कह सकते हैं rapid fast, rapid fast revision जल्दी आने वाला है, तो फटाफट से एक एक लाइक कर दीजिएगा तो मेरा मोटिवेशन लेवल थोड़ा सा बढ़ जाएगा। ए ऑप्शन नगड़ी रांची, अभी तुरंत हमने बताया था ना नगड़ी रांची। तसर से रिलेटेड क्या क्या है आपको याद रखना था कि झारखंड में देश का 76% तसर रेशम उत्पादन किया जाता है, तसर रेशम उत्पादित किया जाता है, ये आपको याद रखना है। कितना परसेंट? 76%। प्रथम स्थान है सिंहभूम का लगभग 40%, और दूसरा स्थान है संथाल परगना का, और तीसरा स्थान है हजारीबाग का, जो मैंने गलती से बता दिया था थोड़ा सा, याद रखिएगा हजारीबाग का तीसरा स्थान है, पहला स्थान सिंहभूम, दूसरा संथाल परगना, तीसरा हजारीबाग, राइट, याद रखिएगा। चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं गाइस, काफ़ी समय हो चुका है, एक घंटा हमने कंप्लीट कर लिया है। हाँ थर्ड में हजारीबाग थर्ड में है, फर्स्ट में सिंहभूम में, फर्स्ट सिंहभूम है, और फोर्टी परसेंट के साथ में है, राइट। और दूसरे नंबर पे कौन है? संथाल परगना है जो कि ट्वेंटी सिक्स परसेंट के साथ में है। और हज़ारीबाग है तीसरे नंबर पे जो कि थर्टीन परसेंट के साथ में है। ये आपको ध्यान रखना था, ठीक है। तो चलिए आज का सेशन आपको कैसा लगा है एक बार सभी लोग फटाफट से कमेंट करके बता दीजिएगा आज का सेशन आपको कैसा लगा है। और नए लोग जितने भी हैं फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अगर आप नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा आप लोग सभी लोग। और फटाफट से एक एक लाइक करके जाइए, आप जा रहे हैं मुझे पता है, लेकिन लाइक कर दीजिएगा। और आज से, हाँ एक अनाउंसमेंट करना था, आज से हम लोग कंप्यूटर भी स्टार्ट कर रहे हैं, कंप्यूटर भी स्टार्ट कर रहे हैं। और कंप्यूटर का जो टाइमिंग होगा वो पाँच बजे होगा। कंप्यूटर का जो टाइमिंग होगा वो पाँच बजे पीएम में होगा। पाँच बजे पीएम में रेडी रहेगा कंप्यूटर क्लास, आज से स्टार्ट हो जाएगा। कंप्यूटर का लाइव क्लास, कंप्यूटर का live class MCQs with explanation, MCQs भी करेंगे और एक्सप्लेनेशन के साथ में करेंगे। तो कंप्यूटर क्लास पाँच बजे पीएम से आप रेडी रहिएगा, ठीक है। पाँच बजे से कंप्यूटर क्लास रेडी रहिएगा। वेरी नाइस, धन्यवाद सर। फिर खोरठा, खोरठा भी नहीं होगा, खोरठा भी नहीं होगा। अभी खोरठा की जगह पे हम स्टार्ट कर रहे हैं कंप्यूटर, खोरठा की जगह पे कंप्यूटर स्टार्ट कर रहे हैं, चूँकि बहुत ज़्यादा डिमांड था। हंड्रेड एम सी क्यूज़ लाइए सर, तो कंप्यूटर आपको देखने को मिलेगा। एक एक लाइक करिए तो सबसे पहले एक एक लाइक कर लीजिए, ठीक है। तो ऐसा करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, have a nice day.